हेलो दोस्तों वरुन बोल रहा हूं टेक टॉक से आज सैमसुंग ने अपने M सीरीज का चौथा स्मार्टफोन यानि गेलेक्सी M40 लांच कर दिया और इसकी कीमत सैमसुंग ने 19,990 रखी है और यह Amazon पर अभी उपलब्द है और इस पेसिफिकेशन की जहां तक बात है यह आया है 6.3 इंच के Full HD Plus Infinity डिस्प्ले के साथ और इसमें लगा हुआ है प्रोटेक्शन के लिए Gorilla Glass 3 जहां तक प्रोसेसर की बात है यह आया है Snapdragon के 675 प्रोसेसर के साथ 6GB RAM और 128GB इंटर्नल स्टोरेज इसमें सैमसुंग ने लगाया है और यह इंटर्नल स्टोरेज एक्सपैंड कर सकता है Micro SD Card के थूँ जो की एक्सपैंड हो सकता है 512GB तक Android 9.0 यानी Android Pie इसमें लगा हुआ है Hybrid Dual SIM इसमें सैमसुंग ने दी है साथ ही इसमें जो कैमरा सैमसुंग ने दिया है वो एक ट्रिपल रियर कैमरा है जिसमें प्राइमरी सेंसर 32 मेगा पिक्सल का है Depth Sensor है 5 मेगा पिक्सल का और 8 मेगा पिक्सल का सेकंडरी सेंसर दिया है सैमसुंग ने जिसमें सैमसुंग ने लगाया है Ultra Wide Angle Lens साथ ही जो फ्रंट कैमरा है इस स्मार्टफोन का वो 16 मेगा पिक्सल का है इसमें सैमसुंग ने रियर साइड में लगाया है दोनों ही सिन इसकी 4G VOLT सपोर्ट करती है और जहां तक बैटरी की बात है इसमें सैमसुंग ने 3500 मिलिय एमपायर की बैटरी लगाई है एमाजन पर ये उपलब्द है और इसे आप खरीश सकते हैं 19 जून से 19,990 इसकी प्राइसिंग रखी है सैमसुंग ने M सीरीज का ये 4 था स्मार्टफोन है इससे पहले मैंने वीडियो जो डाला था उसमें मैंने बताया था कि 11 जून को ये स्मार्टफोन लॉंच होगा और आज 11 जून है और आज सैमसुंग ने इस स्मार्टफोन को लॉंच कर दिया है एंडिया में दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही ऐसी ही इंफॉर्मेशन सबसे पहले हम आपको देते रहेंगे अगर यह इंफॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अगर आप नहीं है तो इस चैनल को सब्स्क्राइब करना ना भूल है इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद